नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ बहुत बेहतर होंगे। ओके, आज हम लोग 25 और 26 दिसंबर की मोस्ट इंपॉर्टेंट news का डिस्कशन करेंगे। Bank, SSC, state exam, railway exam, even कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसमें current affairs एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उनके लिए सेशन खासा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कल का दिन मैंने बहुत दिया है इस सेशन पे, लगभग मतलब सुबह मेरे को पौने चार बज गया था इस पे काम करते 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 करते। तो आज का जो मैंने पीपीटी तैयार किया है उसमें 14 MCQ है, news भी काफ़ी हैं और news भी जो है मेरे दोस्त काफ़ी डिटेल में मैंने यहाँ पर तैयार किए हैं। सेशन देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। In context of content, in context of explanation, okay, you will say it will be the one of the best session, okay, I hope, okay. So guys, आप लोगों से बस इतनी मेरी रिक्वेस्ट रहे कि प्लीज़ वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, क्लास में आखिरी तक बने रहिएगा। स्टार्ट करते हैं सेशन को with the motivational quote, okay. और आज का जो कोट है, आज का जो कोट है पॉजिटिव। एक बार फटाफट से यार कोट डिस्कस करने से पहले if possible अगर वीडियो को शेयर कर सकते हैं आप लोग यार, तो शेयर करना स्टार्ट करिएगा, ओके। तो good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. एक बार फटाफट फटाफट यार वीडियो को शेयर करना स्टार्ट करना, ओके। सो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर आज के पॉजिटिव कोट के साथ। आज का पॉजिटिव कोट है, अगर वक्त मुश्किल है तो काम आपके कमजोर होने से नहीं चलेगा, ठीक है। अगर वक्त मुश्किल है तो काम आपके कमजोर होने से नहीं चलेगा। देखिए, वक्त मुश्किल होता कब नहीं है, जब जन्म होता है तब भी मुश्किल होता है, और जब मेरे दोस्त हम अपने आखिरी वक्त में होते तब भी शायद मुश्किल वक्त ही होता है, और उससे ज्यादा मुश्किल हमारी जर्नी होती है, उसको आसान बनाना पड़ता है, ठीक है, अपने कामों से, अपने बेहतरीन अनुभव से और अपने दिए लिए, अपने द्वारा लिए गए निर्णय से। तो आपके जीवन में चीजें आसान होती नहीं है, या मेरे जीवन में आसान है नहीं, ना मेरे माँ-बाप के जीवन में थी, ना आपके माता-पिता के जीवन में, ना ही आपके रिश्तेदार, अड़ोसी पड़ोसी या इवन कोई भी व्यक्ति, किसी का भी आप उदाहरण उठा लीजिए, उससे पूछिए क्या आपका जीवन आसान रहा है, कहेंगे कि जीवन आसान होता कब है, जीवन का तो दूसरा नाम ही है संघर्ष, जीवन का तो दूसरा नाम ही है संघर्ष। तो ये जो संघर्ष, ये जो आप और हम सभी मिलकर इस संघर्ष के रास्ते पर चलने जा रहे हैं या जो चल रहे हैं, उनसे मेरी सिर्फ इतनी गुजारिश होगी कि वक्त कठिन है, वक्त बड़ा मुश्किल है और इस वक्त को भुनाना हमारे लिए बड़ा जरूरी है। यूँ ना हो कि हमारा समय निकल जाए और बाद में हमें बस यही एहसास रहे, काश उस वक्त को हमने बेहतरीन तरीके से और इस्तेमाल कर लिया होता।
देखो, मैं बस इतना चाहता हूं कि कल बैठकर मुझे मलाल ये ना रहे कि उस वक्त आशीष तूने बेहतर क्यों नहीं किया। वो हमसे ज्यादा बेहतर हमें कोई नहीं जानता। हमारा आईना हम खुद है ना, हमें पता है हमारी औकात क्या है, हमें पता है हम क्या करते हैं, हमें पता है हम क्या कर सकते हैं। तो जब हमें पता है हम क्या करते हैं, क्या कर सकते हैं, तो क्यों ना किया जाए। मेरी सिर्फ आपसे इतनी गुजारिश रहेगी कि आप थोड़ा अपने साथ समय बिताइए, अपने साथ समय बिताइए, अपने को कहीं ना कहीं तराशिए और मेरे दोस्त अपना पूर्ण इस्तेमाल करना सीखिए। ये वक्त है, फिर दोबारा लौट कर नहीं आएगा। जितना बेहतर खुद को तराश सकते हैं, जितना बेहतर खुद को समझ सकते हैं, समझने की कोशिश करिए और मेरे दोस्त अपना हंड्रेड परसेंट या कह सकते हैं और बेहतर यूटिलाइजेशन करिए। ओके, समझ में आ रहा है? पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव थॉट रखिए, आगे बढ़ते रहिए। चीजें आज रही तो कल बेहतर होंगी और निश्चित ही बेहतर होंगी। बस आगे बढ़ते रहिए पॉजिटिव थॉट के साथ। ओके, सो गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राधे, मेरा प्यारा सलाम आप लोगों को मेरे भाई। बाकी डबल वैलिडिटी तो दोस्त अभी चल रहा है, लेकिन ये एंड हो जाएगा, इसके लॉजिक मैं बता देता हूं आपको, क्योंकि अब टेस्ट सीरीज पे हमारी सेल आज से स्टार्ट हो चुकी है। Y one six eight S code पे आपको जितनी भी प्रिंटेड बुक है उनके ऊपर 22 की बजाय 23% डिस्काउंट मिल रहा है। कोड है Y one six eight S code. But ऐसे मेरे भाई मित्र जो bank महापैक में एडमिशन लेना चाहते हैं और अभी तक एडमिशन नहीं लिया है, तो कोशिश करिएगा एज सुन एज पॉसिबल ले लीजिएगा, क्योंकि ये डबल वैलिडिटी हट जाएगा। टिल मान के चलेगा ग्यारह बारह बजे तक ये हट जाएगा। तो आप bank महापैक या महापैक प्लस या अड्डा के महापैक किसी में भी एडमिशन लेना है तो अभी जाके एडमिशन लीजिएगा। Use code Y one six eight. Okay, अब बढ़ते हैं आज के पहले सवाल के साथ, ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> फटाफट से यार वीडियो को शेयर करना स्टार्ट कर दीजिए इफ पॉसिबल। ओके, बहुत बढ़िया। पहला सवाल है, former military commander Sitiveni, okay, Sitiveni Rabuka was confirmed as which country is prime minister. Okay, पूर्व सैन्य कमांडर सतविनी राबुका को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में पुष्टि की गई? ओके, और मेरे दोस्त इनको रैम्बो के नाम से भी बुलाया जाता है। ओके, जब मैं द हिंदू पढ़ रहा था तो उसमें इनका जो नाम लिखा हुआ था वो रैम्बो नेम से ही लिखा हुआ था, तो बड़ा इंटरेस्टिंग नेम है इनका, रैम्बो के नाम से भी इनको जाना जाता है। सिंपल शब्दों में बात करें तो former military commander Sitiveni Rabuka है, इनको किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया, किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? बहुत बढ़िया मेरे भाई, किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? ओके, बहुत बढ़िया मेरे भाई, आंसर है यहां पर फिजी। ओके, फिजी, ये फिजी के प्राइम मिनिस्टर बने। फिजी की capital Suva, currency dollar. Israel capital Jerusalem, currency new shekel. New Zealand capital Wellington, currency dollar. Okay, Oman capital Muscat, currency rial. Qatar capital Doha, currency rial. Okay, यही है बेटा, कतर की कैपिटल क्या है? Doha, currency rial. Okay, Oman Muscat rial, New Zealand Wellington dollar, Israel Jerusalem currency new shekel, Fiji capital Suva currency dollar. मेरे भाई अब आते मुद्दे की बात पर, ठीक है। न्यूजीलैंड क्यों news में रहा था? अब ये एक कारण था।
भारत का न्यूजीलैंड के साथ अभी एक कोलैबोरेशन हुआ था, एक एग्रीमेंट हुआ था शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज के लिए, ओके, शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज के लिए भारत का न्यूजीलैंड के साथ एक समझौता रहा था। इसे ध्यान रखिएगा कि रॉयल न्यूजीलैंड नेवी और इंडियन नेवी ने एक कॉन्ट्रैक्ट किया था किस चीज के लिए, exchange of white shipping information, okay, exchange of white shipping information, clear है। इसी के साथ याद रखना ओमान के साथ भी भारत ने एक समझौता किया था डिजिटल फाइनेंस और पेमेंट के लिए, okay, digital finance and payment के क्षेत्र में भारत का समझौता किसके साथ रहा था, ओमान के साथ, okay, digital finance and payment. Qatar, ये जो कतर है इसने 2022 का फीफा वर्ल्ड कप है इसको होस्ट किया, ओके, फीफा वर्ल्ड कप 2022 का ये कतर के द्वारा होस्ट किया गया था, जो कि अर्जेंटीना ने जीता था फ्रांस को हराकर। यही कतर है जो कि 2023 का 2023 का एएफसी एशियाई कप भी होस्ट करेगा, ओके। जो आपका एएफसी एशियन कप है, एएफसी मतलब Asian football confederation, Asian football confederation Asia cup जो कि एटीन्थ एडिशन होने वाला है, मेंस फुटबॉल चैंपियनशिप है, इसको कौन होस्ट करेगा, कतर। एक बार फिर दोबारा सुनिएगा, कतर ने बेटा 2022 का फीफा वर्ल्ड कप होस्ट किया, हाँ जी। किसने जीता, अर्जेंटीना ने, हाँ जी। किसको हराया, फ्रांस को, हाँ जी। इसके साथ साथ 2023 का एएफसी, एएफसी का मतलब होता है Asian football confederation Asia cup जो है ये भी आपका कतर होस्ट करेगा, हाँ जी। एटीन्थ एडिशन होगा, हाँ जी। पुरुषों का इवेंट है, हाँ जी। क्लियर है बेटा। इसके साथ हम लोगों ने ओमान देख लिया, डिजिटल फाइनेंस और पेमेंट के क्षेत्र में समझौता किया, हाँ जी। न्यूजीलैंड के साथ वाइड शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज के बीच में हुआ, हाँ जी। इसके अलावा याद रखना Israel, okay, Israel and Lebanon, Israel and Lebanon, इन दोनों ने भी अभी हाल फिलहाल एक हिस्टोरिक डील की थी, ओके, हिस्टोरिक डील, ऐतिहासिक समझौता किया था, ठीक है। किस चीज के लिए, एक इनका मैरीटाइम बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा था मेडिटेरियन सी को लेकर, ओके, मेडिटेरियन सी को लेकर जो इनका एक डिस्प्यूट चलता हुआ आ रहा था, ठीक है, मैरीटाइम बॉर्डर डिस्प्यूट चलता हुआ आ रहा था, उसको खत्म किया है और उसको लेकर यहाँ पर समझौता किया। तो किन देशों के बीच में अभी मेडिटेरियन सी को लेकर एक समझौता हिस्टोरिक डील रही थी, it was Israel and Lebanon, okay, Israel and Lebanon. Clear है भाइयों, आगे बढ़ते हैं next. Former formula one driver Philips Streiff, okay, Philips Streiff, इनका निधन हो गया है, वह किस देश से थे, बताइए मेरे भाई।
Okay, formula one driver Philippe Streiff का निधन हो गया, वह किस देश से थे? दोस्तों सब्र रखिएगा, आज की क्लास आपको मजा आ जाएगा, क्योंकि मैं फिर बोल रहा हूं कि सुबह पौने चार बजे तक बैठ के इस पर मैंने काम किया है। ओके, और फीफा वर्ल्ड कप के भी मैंने क्वेश्चन बनाए हैं, तो 12 बजे का सेशन भी आज फीफा वर्ल्ड कप का होगा और ये सेशन भी हमारा एक नंबर जोरदार चलेगा। न्यूज और देखिएगा, न्यूज तो मैंने और बेहतरीन तरीके से फ्रेम करी है। ओके चलो, पूर्व formula one driver Philippe Streiff का निधन हो गया, वह किस देश से थे? तो बेटा ये फ्रांस से थे। Okay, Philippe Hirit, okay, Philippe Streiff, Philippe Streiff, ये नाम याद रखना, फिलिप स्ट्रीप। इसके अलावा बाकी जितने ऑप्शन है, जैसे फ्रांस की कैपिटल है पेरिस, करेंसी यूरो। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है सर? ढाका टक्का, ढाका टक्का, ढाका टक्का। Okay, Thailand capital Bangkok, currency baht. Clear. Japan capital Tokyo, Tokyo, currency yen. Cuba capital Havana, Havana, currency peso. Okay, currency peso. France Paris euro, Bangladesh Dhaka टका, Thailand Bangkok baht, Japan Tokyo yen and Cuba Havana peso. Clear है भाई? डन, मजा आ गया। अब जरा ऑप्शन देखते हैं कौन सा किन किन कारणों से न्यूज में रहा था। ये जो थाईलैंड देश है ना, इसने एक साइक्लोन का नाम दिया था, इसका नाम है साइक्लोन सितरंग। ओके, साइक्लोन सितरंग, इसका जो नेम दिया था वो थाईलैंड के द्वारा दिया गया था। क्लियर है? साइक्लोन सितरंग। बांग्लादेश क्यों न्यूज में रहा था? असल में जो भारतीय वीमेन टीम है उसने सेवेंथ एशिया कप जीता था। Okay, seventh Asia cup title जो था उसका जो विनर रहा था वो अपना प्यारा भारत रहा था, इंडिया रहा था। ध्यान सुनेगा, जो सेवेंथ एशिया कप टाइटल था वो भारत ने जीता था, किसको हराकर? इंडिया ने जीता था श्रीलंका को हराकर। ओके, श्रीलंका को हराकर। ये जो सेवेंथ एशिया कप रहा था ये आपका बांग्लादेश में रहा था, बांग्लादेश में, बांग्लादेश के सिलहट में। ओके, बांग्लादेश के सिलहट में रहा था। क्लियर है? अब ये जो सेवेंथ एशिया कप रहा था इसमें मैन ऑफ द मैच कौन रहा था? ठीक है, मतलब player of the tournament, player of the tournament, not man of the match, player of the tournament. तो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थी दीप्ति शर्मा, दीप्ति शर्मा। ओके, तो सेवेंथ एशिया कप जो रहा था वो बांग्लादेश में रहा था, बांग्लादेश के सिलहट में रहा था। विनर कौन रहा था? भारत। किसको हराया था? श्रीलंका को। और इसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन रहा था? Deepti Sharma player of the tournament रही थी। इवन बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर का नाम है शेख हसीना और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर का नाम है नरेंद्र मोदी। ओके, इन दोनों ने संयुक्त तौर पर 1320 मेगावाट का जो मैत्री, 1320 मेगावाट का जो Maitree super thermal, thermal power plant है, ओके, ये जो 1320 मेगावाट का super, Maitree super thermal power plant है, इसकी पहली यूनिट, ओके, फर्स्ट यूनिट है।
इसको इन दोनों के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। मतलब भारत के प्रधानमंत्री और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री इन दोनों ने 1320 मेगावाट का जो मैत्री सुपल थर्मल पावर प्लांट है, इसकी पहली यूनिट है, इस पहली यूनिट को इनॉग्रेट किया था। क्लियर है? डन, मजा आ गया, क्लियर हो गया। बांग्लादेश किन कारणों से न्यूज में रहा था? ओके, थाईलैंड किन कारणों से न्यूज में रहा था? हवाना। अभी हवाना को भारत ने 100 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट दी है। किस चीज के लिए? चावल खरीदने के लिए। ओके, अब भारत से चावल खरीदने के लिए 100 मिलियन यूएस डॉलर उधार दिए हैं, 100 मिलियन यूएस डॉलर भारत के द्वारा क्यूबा को। ओके, अब बचता है यहाँ पर जापान। जापान किन किन कारणों से न्यूज में रहा? जापान के बहुत सारे कारण है न्यूज में रहने के, जैसे कि मालाबार जो एक्सरसाइज है, मालाबार एक्सरसाइज, ओके, ये कहाँ पर हो रही है सर? ये जापान में हुई है। इसका ट्वेंटी सिक्स्थ एडिशन था। क्वाड नेशन के बीच में ये एक्सरसाइज होती है, India, Australia, US and Japan, India, Australia, US and Japan. In Quad nation के बीच में जो मालाबार एक्सरसाइज रही थी, इसका ट्वेंटी सिक्स्थ एडिशन ये जापान में रहा था। क्लियर है? डन, समझ में आ गया। अभी इसने एक ऐसा लॉ खत्म किया है, एक ऐसा लॉ था कि अगर कोई भी महिला डिवोर्स लेती है और at the time of divorce अगर वीमेन प्रेग्नेंट है तो उसको नेक्स्ट जो मैरिज करनी है उसके लिए 100 दिन इंतजार करना पड़ता था। तो कंट्री ने अप्रूव कर दिया है कि इस तरीके का लॉ जो कि वीमेन जो प्रेग्नेंट है उसको रोकता है शादी करने के लिए, ओके, 100 दिन, उसको हम खत्म कर रहे हैं। ओके, तो वो जो लॉ है बेटा उसको इन्होंने स्क्रैप कर दिया है। ठीक है, इसको जरूर याद रखना कि जो प्रेग्नेंट वीमेन है उसके लिए जो लॉ था कि उसको 100 दिन इंतजार करना पड़ता था, ठीक है, उसको इन्होंने खत्म कर दिया है। क्लियर है? एक बड़ा इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा, जापान की जो एम्बेसी है, ओके, जो जापानीज एम्बेसी है या एम्बेसी ऑफ जापान है, अभी उसने ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के लिए इंडिया में अप्लाई किया था, ओके, जीआई टैग के लिए। अब जीआई टैग के लिए जब उसने इंडिया में अप्लाई किया है तो उस प्रोडक्ट का नाम क्या है? वैसे वो एक अल्कोहलिक बेवरेज है, ओके, दारू एक अल्कोहलिक, अल्कोहलिक बेवरेज है, इसका नाम है निहोनशु, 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 ओके, नाम याद रखना निहोनशु। क्लियर है भाइयों? निहोनशु। नेक्स्ट यार, World Cup winner Blaise Matuidi, okay, announce his retirement from football. He is from which country? विश्व कप विजेता ब्लेज मटुइदी ने फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है, वह किस देश से हैं? बताइए मित्रों, वह किस देश से हैं? Okay, he is from which country? बहुत बढ़िया, राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पर फ्रांस। ओके, किस कंट्री से है ये भाई? ये भी फ्रांस से है, फ्रांस के 2018 world cup winner, okay, Blaise Matuidi, इन्होंने फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है इन्होंने, ओके, ये नाम याद रखना। अब बाकी के ऑप्शन देखते हैं किन किन कारणों से ये देश न्यूज में रहे थे, ठीक है, केन्या, इवन पाकिस्तान, फ्रांस, ये सारे। क्लियर है? चलो।
केन्या की बात करें तो एक किरसिया कम्युनिटी फॉरेस्ट एसोसिएशन है, ओके। केन्या की कैपिटल है नायरोबी, करेंसी चलती है शिलिंग, ओके। के ये C F A, C F A मतलब है यहाँ पर Kirisia community forest association, okay. ये जो किरसिया कम्युनिटी फॉरेस्ट एसोसिएशन है इसको इस साल या food and agricultural organisation award दिया गया है। किस चीज के लिए? जो किरसिया फॉरेस्ट है उनके रिस्टोरेशन के लिए। तो food and agricultural organisation award F A award किसको दिया गया? केन्या की किरसिया कम्युनिटी फॉरेस्ट एसोसिएशन को, ओके। अभी ऑस्ट्रेलिया ने एक जेनेटिकली मॉडिफाइड इंडियन मस्टर्ड है, okay, genetically modified Indian mustard, ठीक है, जेनेटिकली मॉडिफाइड इंडियन मस्टर्ड है, उसकी एक स्पीसीज, उसका नाम है ब्रेसिका जुनसिया, ओके, इसका नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है, ओके, ब्रेसिका जुनसिया। तो ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड इंडियन मस्टर्ड है, ओके, इसकी एक स्पीसीज जिसका नाम है ब्रेसिका जुनसिया, इसके कॉमर्शियल रिलीज को, ओके, इसके कॉमर्शियल रिलीज को ऑस्ट्रेलिया के द्वारा अप्रूव किया गया है, ओके, कॉमर्शियल रिलीज को। इसके साथ साथ याद रखना कि जो फीफा वीमेन वर्ल्ड कप है, okay, FIFA women world cup, FIFA women world cup है, ये कहां पर होगा सर? ये होगा आपका ऑस्ट्रेलिया में और न्यूजीलैंड में, ओके, ऑस्ट्रेलिया में और न्यूजीलैंड में। और इसके लिए जो ऑफिशियल मैस्कॉट है जो अभी अनवील किया गया था वो क्या है? पेंगुइन तजुनी, ओके, एक पेंगुइन है तजुनी, तजुनी याद रखना, तजुनी। तो ये ऑफिशियल मैस्कॉट है। तो फीफा वर्ल्ड कप 2022 2023 ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड होस्ट करेगा। मैस्कॉट की बात करें तजुनी है। ऑस्ट्रेलिया ने अभी जेनेटिकली मॉडिफाइड इंडियन मस्टर्ड की एक स्पीसीज, इसका नाम है ब्रेसिका जुनसिया, इसके कॉमर्शियल रिलीज को अप्रूव कर दिया है। क्लियर है? ये क्लियर हो गया। केन्या किन कारण से न्यूज में रहा था, ये क्लियर हो गया। ऑस्ट्रेलिया किस कारण से न्यूज में रहा था? Pakistan. Financial action task force AFATF, अभी एफएटीएफ की एक लिस्ट है, इसका नाम है grey list, okay, grey list. दो लिस्ट होती है, ग्रे लिस्ट और एक ब्लैक लिस्ट। तो जो एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट है उससे पाकिस्तान को बाहर कर दिया गया है, ओके, इस बात को याद रखना, ठीक है। अभी पाकिस्तान को एफएटीएफ की जो ग्रे लिस्ट है इससे बाहर कर दिया गया है। क्लियर है भाइयों? डन, समझ में आ गया। इसके साथ साथ एक और देश को बाहर किया गया था, वो है निकारागुआ, निकारागुआ, ठीक है। तो निकारागुआ, पाकिस्तान, इन दोनों को ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। I hope यार क्लियर होगा। पाकिस्तान एंड चाइना दो मुल्क हैं जो काफी मतलब दोस्त दोस्ती इनके बीच में है। इन दोनों ने तीन नए और कॉरिडोर लॉन्च करे हैं, ओके।
तीन नए और कॉरिडोर। तो पाकिस्तान के साथ चाइना ने मिलकर अभी डिसाइड किया है तीन और नए वो कॉरिडोर लॉन्च कर रहा है, तीन नए कॉरिडोर और लॉन्च कर रहा है। तो क्लियर है पाकिस्तान किस कारण से न्यूज में रहा। अब यूएसए की बात करें, यूएसए के साथ भारत की एक्सरसाइज होती युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार कोप इंडिया टाइगर ट्रंप। ओके, युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार कोप इंडिया टाइगर ट्रंप। यूएसए में एक जगह जिसका नाम है New York city, okay, New York city, इस न्यूयॉर्क शहर में अलाउड किया गया है या क्लियर कर दिया है कि दिवाली जो होगा वो पब्लिक हॉलिडे होगा। Okay, Diwali will be what? Public holiday, public holiday. Clear है? दिवाली क्या होगा? पब्लिक हॉलिडे होगा, इसे याद रखना। अभी यूएसए ने, ठीक है, यूएसए, इसे मैं येलो मार्क कर लेता हूं, ठीक है, यूएसए ने चाइना को हराकर FIBA F I B A FIBA women basketball world cup जीता। ओके, तो FIBA women basketball world cup किसके द्वारा जीता गया था? यूएसए के द्वारा चाइना को हराकर। ऑस्ट्रेलिया में रहा था, यूएसए ने हराया है चाइना को, ठीक है, और FIBA women basketball world cup का चैंपियन बना था। I hope यार क्लियर होगा। नेक्स्ट यार, Which state governor has given his nod to the state freedom of religion act? Okay, किस राज्य के राज्यपाल ने राज्य के धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम को अपनी मंजूरी दे दी है? बताइए मेरे भाई फटाफट। दोस्तों यार शेयर वेयर कर दो एक बार फटाफट वीडियो को, और कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज यार लाइक भी करते चलिएगा। Okay, which state governor has given his note to state of freedom of religion act? Okay, किस राज्य के राज्यपाल ने राज्य के धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम को अपनी मंजूरी दे दी? ओके, <clears throat> अधिनियम को अपनी मंजूरी दी है। बहुत बढ़िया। Okay, Uttarakhand, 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 Uttarakhand right answer बनेगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर उत्तराखंड। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन मतलब उत्तराखंड। क्लियर है, उत्तराखंड अपना राइट आंसर बनता है। अब समझना, उत्तराखंड राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर फिफ्थ में। उत्तर प्रदेश को उत्तराखंड पढ़ रहा था, उत्तराखंड फिफ्थ है। एज पर अमेंडेड बिल, ठीक है, जो संशोधित विधेयक है उसके अनुसार कन्वर्जन बाय फोर्स, ग्रीड और फ्रॉड, अगर कोई भी बल, लालच, धोखाधड़ी से किसका, किसी का भी कन्वर्जन कराता है तो वो क्राइम होगा। ओके, और अगर कोई भी गिल्टी पाया जाता है तो उसको 10 साल तक की यहाँ पर सजा का प्रावधान भी है। 10 साल तक की कैद की सजा का सामना करना पड़ सकता है दोषी पाए जाने पर। इस नए लॉ में पचास हजार रुपए का फाइन भी यहाँ पर अनिवार्य रखा गया, कंपलसरी है। अगर कोई भी गिल्टी पाया जाता है कन्वर्जन के तो will have to पे 5 lakh to the victim, okay. और धर्मा-, धर्मांतरण का दोषी पाए जाने पर पीड़ित को 5 लाख रुपए का भुगतान भी यहाँ पर करना पड़ेगा। तो ये बेटा अभी किसने पास किया? उत्तराखंड ने पास किया है। तो which state governor has given its his nod to state freedom of religion act, तो it is Uttarakhand, okay, Uttarakhand, clear है। ये वही उत्तराखंड है जिसने कि मुख्यमंत्री उद्यम, ओके, मुख्यमंत्री उद्यम खिलाड़ी योजना को लॉन्च किया, ओके, उद्यम खिलाड़ी उन्नयन योजना, उन्नयन योजना। तो ये जो उद्यम खिलाड़ी उन्नयन योजना लॉन्च की गई उत्तराखंड के द्वारा लॉन्च की गई है, क्लियर है। हिम प्रहारी योजना, हिम प्रहारी, हिम प्रहारी स्कीम, ये भी किसकी है? ये उत्तराखंड की है। इंडिया का पहला, देश का पहला commercial space situational awareness observatory, okay, देश की पहली commercial, commercial space situational, okay, situational awareness observatory, okay, ये कहां पर आपकी लग रही है ऑब्जर्वेटरी? ये भी आपकी उत्तराखंड में लग रही है, बाय दिगंतारा, ओके, बाय दिगंतारा। एक स्पेस सेक्टर स्टार्टअप है दिगंतारा, इसके द्वारा देश की पहली commercial space situational awareness observatory ये भी कहां पर लगाई जा रही है? उत्तराखंड में, ओके। पहला स्टेट है जिसने कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को प्री प्राइमरी लेवल पे इंप्लीमेंट किया। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को प्री प्राइमरी लेवल पे इंप्लीमेंट करने वाला पहला स्टेट कौन सा? उत्तराखंड है। यही उत्तराखंड है जिसने कि कहा है कि हम हर एक डिस्ट्रिक्ट में, कुल मिलाकर 13 डिस्ट्रिक्ट, हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक संस्कृत स्पीकिंग विलेज बनाएंगे, okay, Sanskrit speaking village, okay, Sanskrit speaking village बनाएंगे। इसको जरूर याद रखना कि किस स्टेट ने कहा है कि वो हर एक, हर एक डिस्ट्रिक्ट में संस्कृत स्पीकिंग विलेज बनाएगा, तो ये उत्तराखंड है। इवन जो ऋषभ पंत है, ओके, ऋषभ पंत, इनको उत्तराखंड सरकार ने अपना ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया, ओके, उत्तराखंड सरकार के ये ब्रांड एम्बेसडर भी बनाए गए हैं। I hope यार गाइस इतना क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट यार, <clears throat> Cabinet Committee on Economic Affair approved the hike in minimum support price for copra for 2023 season. अब देखो तो दोस्त, कोपरा का मतलब है नारियल, ठीक है, जिससे तेल निकाला जा रहा है। अब यहां पर बात की जा रही है कि जो नारियल की एमएसपी है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, उसको बढ़ा दिया गया है। अब आप कहोगे क्या सर मिनिमम सपोर्ट प्राइस पूछे जाते हैं, तो मेरे से पूछने की भी जरूरत नहीं है, आपको तो पता हर साल मिनिमम सपोर्ट प्राइस जब बढ़ते हैं तो बेटा पूछे जाते किसी ना किसी, किसी ना किसी, किसी ना किसी के। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तीन को लेकर बड़ा अनाउंसमेंट किया था, उसमें अपने जो अपने पीयूष गोयल साहब है और इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर है अनुराग ठाकुर, ये दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो one rank one pension, okay, इसके अलावा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट और तीसरा कोपरा, इसको लेकर अनाउंसमेंट करते हैं। और ये तीनों चीजें मैं आज कवर करने जा रहा हूं, तीनों ही हमारे एग्जाम के लिए बड़े इंपॉर्टेंट है, वहां से निश्चित सवाल बनेगा। अब ये जो नारियल है, दो प्रकार के नारियल की यहाँ पर बात की गई है। एक होता है बेटा पूरा गोल नारियल, ओके, गोल नारियल जो कि पूजा वगैरह में इस्तेमाल होता है, और एक होता है बेटा जो आप लोग देखते होंगे कि जो खाते हो आप लोग बेटा कटा हुआ नारियल होता है। देखिए इन दोनों नारियल की बात की जा रही है यहाँ पर। अब ये जो नारियल है इसके लिए cabinet committee on economic affair ने क्या किया है उस पर जरा ध्यान देते हैं, ये आपके एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। Cabinet committee on economic affair approved the hike in minimum support price for copra for 2023 season, और इसमें यहां पर कितने प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली हमें? ओके सर, प्रसून जोशी हो गए उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर। बेटा इस तरीके के जो आप पॉइंट लिखते हो ना, थोड़ा मुझे अटपटा लगता है, क्योंकि मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, एक से ज्यादा ब्रांड एम्बेसडर नहीं होते क्या? ये बताओ पहले। अभी एक हफ्ते पहले कोई बना, दूसरा बन जाता तो आप कहते अब ये हो गए हैं, या एक महीने पहले कोई बना अब वो दूसरे हो गए तो ये हो गए हैं। भैया जो हो गए हैं वो भी ब्रांड एम्बेसडर है, ठीक है, घंटों में नहीं बदले जाते ये, इनका कॉन्ट्रैक्ट चलता है। जरा पढ़िए, जरा ध्यान दीजिए यहाँ पर, ठीक है, वो भी हो गए, ऐसे लिखो। <clears throat> Cabinet committee on economic affair approve the hike in minimum support price. कितनी हाइक की गई मिनिमम सपोर्ट प्राइस में? तो ये 3 से 7% की हाइक की गई, ओके, 3 से 7% की बढ़ोतरी की गई न्यूनतम समर्थन मूल्य में। अभी जो एमएसपी है for fair average quality for milling copra, okay, has been fixed at 10,860 and for ball copra. अब ये जो है ये, ये तो बॉल कोपरा हो गया, ठीक है, और ये माइलिंग कोपरा हो गया कटा हुआ, और ये जो बॉल कोपरा ये पूजा वगैरह में जो चढ़ता है इसके लिए फिक्स कर दिए 11,750 रुपए, और ये जो कटे वाले के लिए बेटा माइलिंग कोपरा के लिए 10,860 रुपए, ओके। तो यहां पर माइलिंग कोपरा की जो एमएसपी है उसमें दो सौ सात रुपए, सत्तर रुपए पर क्विंटल, और ये जो बॉल कोपरा इसके लिए 750 रुपए पर क्विंटल यहां पर इसको बढ़ाया गया है। I hope यार गाइस क्लियर होगा, ठीक है। ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस पूछा जाता है तो उसको भी ध्यान दीजिएगा। इसके साथ साथ याद रखना कि जो national agricultural cooperative marketing federation of India limited है, NABFED, okay, national agricultural cooperative marketing federation of India limited और नेशनल कोऑपरेटिव कंज्यूमर फेडरेशन, ये दोनों एक नोडल एजेंसी के तौर पर काम करेंगे कोपरा के प्रोक्योरमेंट को लेकर, ओके। तो कोपरा की खरीद के लिए, ये ठीक है, छिलके वाले नारियल की खरीद के लिए नोडल एजेंसी के तौर पर कौन काम करेगा? तो ये national agricultural cooperative marketing federation of India और national cooperative consumer federation. Clear है भाइयों? नेक्स्ट, I know ये थोड़ा कुछ लोग कहेंगे सर ये इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, बेटा आएंगे और निश्चित ही आएंगे, और एग्जाम में आएंगे तो हम करके भी आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट बेटा, India received foreign direct investment worth rupees dash in defence industry during the April September period this fiscal. तो इन्होंने कहा है कि जो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, मतलब 2022 और 23 जो ये साल है फाइनेंशियल ईयर, इस फाइनेंशियल ईयर का जो पहला हाफ है, ओके, फर्स्ट हाफ में इंडिया को डिफेंस में, ओके, डिफेंस में इतना एफडीआई मिला। एफडीआई मतलब होता है विदेशी निवेश, ओके, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो इंडिया को जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मिला है इन, कितने का मिला है बेटा अप्रैल से सितंबर वाले पीरियड में, अप्रैल से सितंबर वाले पीरियड में बताइए मेरे भाई। तो आंसर बनता है बेटा यहाँ पर 3.21 मिलियन डॉलर, ओके, 3.21 मिलियन। अब थोड़ा पीछे और चलते ना, तो इसी डिफेंस सेक्टर ने 2.36 मिलियन अट्रैक्ट किया था 2021-22 में, इतना 20-21 में, इतना 19-20 में, ये थोड़ा पुराने समय को और बता दिया है, नॉट सो मच रेलेवेंट, अपने को बस इतना याद रखना है कि इस साल अप्रैल से लेकर सितंबर तक के बीच में डिफेंस में एफडीआई कितना आया, तो 3.21 million US dollar, okay, 3.21 million US dollar. Clear. Next, income tax department ने एक बड़ा यहां पर पॉइंट रेज किया है और ये सबको सुनना अनिवार्य है, आपके लिए भी ये बेटा बहुत जरूरी हो सकता है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कहना, IT department का, कि ऐसे परमानेंट अकाउंट नंबर, ऐसे पैन नंबर जो कि आधार से लिंक नहीं है, ओके, किससे लिंक नहीं है, आधार से लिंक नहीं है, उन सभी को इनऑपरेटिव माना जाएगा अगर आपने इस डेट तक इनको लिंक नहीं किया। ध्यान से सुनिएगा, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कहना है कि परमानेंट, परमानेंट अकाउंट नंबर जो भी आधार से लिंक नहीं है उन सभी को निष्क्रिय मान लिया जाएगा, किसी काम के नहीं माना जाएगा। कब तक? अगर आपने इस डेट तक इनको लिंक नहीं कराया है। तो बेटा आंसर बनता है यहां पर मार्च 2023, ओके। अगर आप नेक्स्ट ईयर मार्च तक, मार्च 2023 तक अपने पैन नंबर को आधार से लिंक नहीं करते हैं तो वो जो पैन होगा वो आपका इनऑपरेटिव मान लिया जाएगा, inoperative. Clear. Good governance day is observed on which day? सुशासन दिवस किस दिन मनाया जाता है? सुशासन दिवस प्रत्येक वर्ष 25 दिसंबर को मनाते हैं। क्यों मनाते हैं वो देखना। 2014 की बात है, 2014 में गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि जो 25 दिसंबर है इसको गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाएगा। असल में जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है भारतीय जनता पार्टी के डोएन, ओके, दिग्गज नेता अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनकी बर्थ एनिवर्सरी है और इसी को चिन्हित करने के लिए प्रत्येक वर्ष 25 दिसंबर को सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है, गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है।
अटल बिहारी वाजपेयी जी का जो जन्म हुआ था वो 25 दिसंबर 1924 को हुआ था, यानी 25 दिसंबर को, और ग्वालियर में हुआ था मध्य प्रदेश के, और इसी 25 दिसंबर को हम लोग गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाते हैं। I hope यार गाइस क्लियर होगा गुड गवर्नेंस डे कब मनाया जाता है, क्लियर होना चाहिए। अब अपार्ट फ्रॉम यार गुड गवर्नेंस डे 24, 23, 22 और 20, इस दिन कौन-कौन से डे मनाए जाते हैं? 24, 23, 22 और 20। 24 दिसंबर को national consumer day, okay, national consumer day, national consumer day, okay. 23 दिसंबर को किसान दिवस, किसान दिवस, किसान दिवस, या जिसको आप बोलते हैं national farmer day, national farmer day बोलिए, किसान दिवस बोलिए, 23 दिसंबर हो गया। नेशनल मैथमेटिक्स डे ये कब आता है आपका? राष्ट्रीय गणित दिवस, national mathematics day, national okay mathematics day, okay national mathematics day ये आपका रहता है 22 दिसंबर को, क्लियर है। और 20 दिसंबर को रहता है international human solidarity day, okay. तो इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडेरिटी डे 20 दिसंबर हो गया, 22 दिसंबर नेशनल मैथमेटिक्स डे, 23 दिसंबर किसान दिवस, 24 दिसंबर नेशनल कंज्यूमर डे और 25 दिसंबर हो गया आपका good governance day. I hope यार गाइस क्लियर होगा, ओके। नेक्स्ट, <clears throat> ये बड़ा इंटरेस्टिंग डे है, ओके, जरा सुनिएगा ध्यान से। 26 दिसंबर वीर बाल दिवस। वीर बाल दिवस का आंसर अपना क्लियर है। 26 दिसंबर को हम लोग वीर बाल दिवस मनाते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी, उनके दो पुत्र, एक का नाम है श्री गुरु गोविंद, एक का नाम है साहेब साहिबजादा बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह, ओके। साहिबजादा बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह, इनका जो योगदान रहा था, योगदान कहें, इनकी शहादत कहें, उसको चिन्हित करने के लिए इस दिन को हम लोग 26 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष वीर बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। अब आप कहेंगे सर ये कब से मनाना शुरू किया गया? तो इसी वर्ष यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अनाउंस किया गया था। समझते हैं पहले, ऑन प्रकाश पर्व ऑफ गुरु गोविंद सिंह जी, गुरु गोविंद सिंह जी के जो प्रकाश पर्व रहा 9 जनवरी को, उस दौरान माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस किया था कि 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी एक हिस्टोरिक जो प्रोग्राम नई दिल्ली में आज होने वाला है उसमें भी शिरकत करेंगे, ओके। तो prime minister Narendra Modi historic programme रहेगा वीर बाल वीर बाल दिवस को मनाने के लिए मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में दिल्ली में, उसमें भी बेटा पार्टिसिपेट करेंगे, ओके। तो ये 10वें सिख गुरु थे, उनके दो बेटे जोरावर सिंह और फतेह सिंह, उनके ये जो शहादत रही थी उसके लिए यहां पर इस दिन को प्रत्येक वर्ष अब से मनाया जाएगा वीर बाल दिवस, वीर बाल दिवस। क्लियर है भाइयों? डन, समझ में आ गया, क्लियर हो गया, ठीक है। बड़ा इंपॉर्टेंट डे है मेरे भाई। इसके पीछे की अगर कहानी अगर आप गूगल करेंगे और पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि सच में यार आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, ठीक है।
बैटल ऑफ चमकौर, इस युद्ध के बारे में मेरी आपसे गुजारिश रहेगी, एक बार पढ़िएगा जरूर, ठीक है। बैटल ऑफ चमकौर, हमारे भारतीय इतिहास की बात करें तो उसमें दोस्त आपको गौरवान्वित फील करने के लिए एक से एक, एक से एक, एक से एक बैटल लड़ी गई है, ओके। उनमें से एक है यहां पर चमकौर का युद्ध। चमकौर के युद्ध की अगर थोड़ी सी बात कर लें तो 10 लाख की सेना, औरंगजेब उनके सेनापति की बात करें, ठीक है, खान, वो लीड कर रहे थे 10 लाख की सेना को, और उनके सामने श्री गुरु गोविंद सिंह जी और उनके साथ उनके 40 साथी और दो उनके पुत्र, कुल मिलाकर कितने, 43 लोग। और 43 लोगों का सामना हो रहा 10 लाख की सेना के साथ, और बेटा उनको धूल चटा दी और गुरु गोविंद सिंह जी उनके हाथ नहीं आए थे। उस दौरान उनके 4 पुत्रों में से 2 पुत्र थे जो कि कहीं ना कहीं वीरगति को प्राप्त हो गए थे युद्ध में, और 2 पुत्र थे जिनको कि दीवार में मेरे भाई जिंदा चिनवा दिया गया था। उनकी शहादत के लिए ही प्रत्येक वर्ष वीर दिवस मनाया जाएगा। और अगर बेटा उस स्टोरी को अगर आप देखेंगे बैटल, मैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एक बार आराम से बेटा उसके बारे में पढ़िए, गूगल करिए, यूट्यूब करिए, जो सर्च करना करिए। मैं एक सेशन अगर कोशिश करूंगा, अगर फ्रेम कर पाऊं 10 मिनट का तो इस पर निश्चित फ्रेम करूंगा बैटल ऑफ चमकौर। तभी उन्होंने कहा था कि बेटा एक बड़ी बढ़िया सुंदर लाइन उन्होंने कही थी, ठीक है, आप लोगों ने बचपन से ही पढ़ते हुए आ रहे होंगे, अगर, अगर वो याद हो तो मुझे कमेंट में लिख के बता पाएंगे वो जो सुंदर 4 पंक्तियां उनके द्वारा कही गई थी। 40 सिख, 40 सिख प्लस 2 पुत्र और एक वह, 43, पांच पांच करके भेजते थे लड़ने के लिए, पांच पांच करके। अब कैसे जीतना है अपनी कहीं ना कहीं तरकीब का सोचो यार, 40 लोग, 10 लाख की सेना, यहां तो आदमी बरसात पड़ जाती है, मम्मी स्कूल नहीं जाऊंगा, मम्मी ठंड लग जाएगी, मम्मी अरे मेरा लल्ला बेटा रजाई में रहे, गर्म पानी पिला रही है, ठीक है, क्यों? क्योंकि लल्ला को बेटा धूप लग जाएगी। वहां सोचो अपने पुत्र, पुत्र पूछते हैं कि पिताजी युद्ध करने जाऊं, कहते हैं बेटा जाओ लड़कर आओ। और क्या यार बैटल लड़ी गई होगी वो, एक एक लाख के बराबर पड़ रहा था, एक एक लाख के बराबर बराबर पड़, पड़ रहा था। कहते हैं चिड़ियों से मैं बाज लड़ावा, ठीक है, ठीक है, चिड़ियों नाल मैं बाज लड़ावा, गिदड़ा नू मैं शेर बनावा, ठीक है, गिदड़ों को मैं शेर बनाता हूं, चिड़ियों को मैं बाज से लड़ाता हूं, ठीक है। एक लाख, एक नाल एक लाख लड़ावा, सवा लाख लड़ावा, तब ता गुरु गोविंद सिंह जी नाम का हवा। तो वो जो शब्द थे उसका मतलब था कि एक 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 व्यक्ति से मैं लाख लाख लड़वाऊंगा। और आज जो ये एक एक सिख है ना, ये बेटा मुगलों को ऐसी तैसी करके आएगा। एक 18 वर्ष के पुत्र वो वीरगति को प्राप्त हुए, 14 वर्ष के पुत्र उनके वीरगति को प्राप्त हुए।
मतलब अगर ये कहानी आप सुनोगे ना बेटा, आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे, ठीक है। आज के टाइम में हमारी हिम्मत टूट जाती, थोड़ी सी कहीं ना कहीं कठिनाइयाँ जीवन में आती हैं। सोचिए तैतालीस से दस लाख की सेना, फिर भी उनके हाथ नहीं आए थे वो। तो ऐसी कहानियों को पढ़ना आपके लिए, कहानी क्या हकीकत बोलूँगा मैं, जो आज कहानी बनी हुई है उनको पढ़ना बड़ा जरूरी है। आज के टाइम में हमारे भाई बंधुओं को कहीं ना कहीं मैरी क्रिसमस मैरी क्रिसमस करने से फुर्सत नहीं है, लेकिन मेरी आपसे गुजारिश रहेगी कृपया करके आप भी जरा थोड़ा समय निकालिए और बैटल ऑफ चमकौर के बारे में मेरा भाई सर्च करिए, आराम से पढ़िए, तब आपको पता चलेगा कि क्या फील होगा मेरे भाई, आपको एहसास क्या होगा। कल मैं मतलब आधा पौना घंटा नहीं बेटा, काफी देर तक बस इसके बारे में पढ़ता रहा था, पढ़ता रहा था, पढ़ता रहा था, तभी रात के चार बज गए थे इस पीपीटी को मुझे बनाते बनाते, क्योंकि मैं काफी कुछ पढ़ता रहा था, बड़ा इंटरेस्टिंग मुझे चीजें लग रही थी। मैं कह रहा था यार कैसे हमारी हिम्मत टूट सकती है, जीवन में कितनों ने कितना कठिन संघर्ष किया, हम तो कुछ नहीं कर रहे, ठीक है, हम तो बहुत कुछ नहीं कर रहे यार, कुछ नहीं कर रहे, और उसके बाद भी अगर हमारी हिम्मत टूटती है तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ से मोटिवेट होने की जरूरत है कि यार जीवन आसान है नहीं यार, आसान बनाना पड़ता है, ओके। और ये जो कठिन परिस्थितियाँ इनसे जो बाहर निकल कर आता है ना, तभी वॉरियर कहलाता है। समझो जीवन है, इसका उपयोग करो, लोग आपको आगे आपके काम से याद तो रखें, कुछ तो करके डेंट देके जाना, कुछ तो ऐसा करके जाना कि लोग आपको याद रखें। तो उसके लिए जरूरी है मेरे दोस्त आज बेहतर प्रयास करते रहना, समझ रहे, पॉजिटिव रहते हुए। <clears throat> We are proud to our Sikh brother, निश्चित यार, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। Which country has been elected as a member of Peace Building Commission PBC at the 56th plenary meeting of United Nations General Assembly for the tenure of two years? Okay, तो किस देश को, किस देश को दो साल के कार्यकाल के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा की छप्पनवीं पूर्ण बैठक में शांति निर्माण आयोग का सदस्य बनाया गया? शांति निर्माण आयोग का बताएगा मेरे भाई। <clears throat> बहुत बढ़िया। अभी तो बेटा काफी news बाकी है, अभी तो news पे चलते हैं, ठीक है, थोड़ा जल्दी जल्दी चलेंगे। यहाँ पर नेपाल, जो ये नेपाल है इसको दो साल के कार्यकाल के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा की छप्पनवीं पूर्ण बैठक में शांति निर्माण आयोग का सदस्य बनाया गया। अब ये जो पीस बिल्डिंग कमीशन है इसका मेंबर बना है नेपाल। अब क्या नेपाल ही बनाए कि और भी देश हैं, जरा समझते हैं इसको। इसमें इंडिया का नाम भी है। ये जो मेंबरशिप है ये एक जनवरी 2023 से शुरू होने वाली है। नेपाल के साथ साथ Bangladesh, Ethiopia, India, Rwanda, okay, along with Nepal, Bangladesh, Ethiopia, India, Rwanda, ये इन सबको भी इलेक्ट किया गया था from the category of troop and police contribution. अब यूनाइटेड नेशन पीस जो मिशन है उसके लिए इंडिया भी अपनी तरफ से फोर्सेस में कंट्रीब्यूट करता है, हर एक देश करता है। तो ट्रूप एंड पुलिस कंट्रीब्यूशन में Nepal, Bangladesh, Ethiopia, India, Rwanda, इन सभी को इलेक्ट किया गया है। और एक जनवरी 2023 से जो नेपाल है, ठीक है, इसकी मेंबरशिप शुरू हो जाएगी as a peace building commission member. Okay, ये जो पीस बिल्डिंग कमीशन है इसको 2005 में स्टैब्लिश किया गया था। इकतीस मेंबर की एक बॉडी है जिसका काम होता है ऐसे देश जहाँ पर भी जो भी संघर्ष प्रभावित देश है उन संघर्ष प्रभावित देशों को पीस सपोर्ट प्रोवाइड करना इस, इस पीस बिल्डिंग कमीशन का उद्देश्य है। क्लियर है? इकतीस मेंबर का कमीशन 2005 में बनाया गया था, नेपाल इसका मेंबर बन गया है।
Which state oblique union territory celebrated major socio religious festival Losar to mark the new year? तो किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने नए साल को चिन्हित करने के लिए एक प्रमुख सामाजिक धार्मिक त्योहार लोसर मनाया है? ओके, ये किसके द्वारा ये सेलिब्रेट किया गया फेस्टिवल, किस स्टेट के द्वारा? ठीक है, तो ये लद्दाख है, लद्दाख के लोगों के द्वारा ये न्यू ईयर को लोसार फेस्टिवल के रूप में मनाया जाता है। तो Losar to mark the new year socio religious festival है। ओके, लोसार मतलब लद्दाख, याद रखना, ठीक है। Tenth edition of North East festival begin in which city? North East festival का दसवां संस्करण किस शहर में शुरू हुआ है? ओके, नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का दसवां संस्करण नई दिल्ली में शुरू किया गया, न्यू दिल्ली में नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का टेंथ एडिशन शुरू हुआ है। Micro small medium enterprises minister Narayan Rane हैं, इन्होंने एक एमएसएमई एग्जीबिशन है, इसको भी नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल में इनॉग्रेट किया। और कुछ नहीं है इसमें, tenth edition of North East festival, इसका वेन्यू नई दिल्ली है। अब आप ये मत ढूँढने लग जाना कोई नॉर्थ ईस्ट का शहर है, बेटा नई दिल्ली है, और इसका पर्पज ही है नॉर्थ ईस्ट, मतलब इतना याद रखें North East festival tenth edition New Delhi. और इसी दौरान micro small medium enterprise minister संयुक्त राणे के द्वारा, नारायण राणे के द्वारा एक एमएसएमई एग्जीबिशन है, इसको भी यहाँ पर इनॉग्रेट किया गया था। क्लियर है भाइयों, एमएसएमई एग्जीबिशन। नेक्स्ट यार, यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन, जो यूएस प्रेसिडेंट है जो बाइडन, इन्होंने अभी किन को टॉप डिप्लोमेटिक पोजीशन के लिए नॉमिनेट किया है? ओके, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को विदेश विभाग में शीर्ष राजनयिक पद के लिए नामित किया है? आप सोचिए यूएस में स्टेट डिपार्टमेंट में कोई भारतीय मूल का टॉप डिप्लोमेटिक पोजीशन पे होगा, ओके, शीर्ष राजनयिक पद पे होगा। इनका नाम क्या है? रिचर्ड वर्मा का नाम यहाँ पर दिया गया है। इन्होंने रिचर्ड वर्मा को नॉमिनेट किया है। अगर जो सीनेट है, यूएस सीनेट है, अगर वो अपनी सहमति लगा देता है, मोहर लगा देता है, तो ये जो रिचर्ड वर्मा है ये हाईएस्ट रैंकिंग इंडियन अमेरिकन होंगे स्टेट डिपार्टमेंट में। ओके, तो विदेश विभाग में सर्वोच्च रैंकिंग वाले भारतीय अमेरिकी होंगे अगर सीनेट के द्वारा इसकी पुष्टि कर दी जाती है। इनका नाम क्या बेटा? Richard Verma. Okay, Richard Verma, Richard Verma. Okay, last MCQ, फिर आज की important news. Communist party of Nepal यानी माओवादी केंद्र, इसके चेयरमैन का नाम है पुष्प कमल धमल। ओके, पुष्प कमल धमल, जिनका नाम है प्रचंड। ओके, प्रचंड बोलो, पुष्प कमल धमल बोलो, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल के चेयरमैन, इनको प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया नेपाल का तीसरी दफा, थर्ड टाइम। चलिए बहुत बढ़िया। Who is the president of Nepal? Nepal के राष्ट्रपति का नाम क्या है? नेपाल के राष्ट्रपति का नाम क्या है? Who is the chairman, who is the president of Nepal? तो नेपाल के राष्ट्रपति का नाम है विद्या देवी भंडारी। ओके, विद्या देवी भंडारी ये नेपाल की राष्ट्रपति है और नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर इनका नाम है प्रचंड। प्रचंड, क्लियर है? बढ़ते हैं बेटा। बाकी किसी भी पेड बैच में एडमिशन लेना, मैंने बताया डबल वैलिडिटी ग्यारह बजे तक ही है, as soon as possible enrol करा लीजिएगा। कोड है बेटा Y one six eight. Okay, bank महापैक पे डबल वैलिडिटी ग्यारह बारह बजे तक ही है। आज की पहली और इंपॉर्टेंट news.
थोड़ा सब्र रखना मेरे दोस्त, ठीक है। न्यूज काफी इंटरेस्टिंग और काफी इंपॉर्टेंट है। एक एक न्यूज को हम लोग डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा, समझाऊँगा, बट आपके सब्र की मुझे बड़ी जरूरत पड़ेगी। चलो समझो, आप लोग bank जाते हो? हाँ जी सर जाते हैं। bank में लॉकर होता है? हाँ जी सर लॉकर होता है। लॉकर में आप कहीं ना कहीं अपने बेशकीमती सामान को रखते हो, निश्चित रखते होंगे। उसके लिए आपको चार्जेस पे करने पड़ते हैं। अब किसी कारण, ये सोचिए बिल्डिंग ढह गई, चोरी हो गई सामान की, तो आपको कितना क्लेम मिलेगा? एनी आइडिया कितना क्लेम मिलेगा? ठीक है, या एक्ट ऑफ गॉड, जैसे जो अपनी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी, उनका एक प्रिय शब्द है एक्ट ऑफ गॉड। ओके, अब यार एक्ट ऑफ गॉड किसी भी नेचुरल कुछ भी हुआ है, ठीक है, अब उस कारण प्राकृतिक तौर पे कुछ भी हुआ है और उस कारण से अगर कुछ भी आपका सामान टूट गया, फूट गया, खो गया, इधर उधर हो गया, तब उस केस में आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा? ठीक है, लॉकर टाइप लग रहा है बेटा, ये लॉकर टाइप ही है। तो रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने अभी, रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने क्या कहा है जरा उसे समझते हैं। रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने देश में बैंकों को एक जनवरी तक जो मौजूदा लॉकर ग्राहकों के साथ अपने लॉकर समझौतों के नवीनीकृत करने का आदेश दिया है। मतलब रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने कहा है बैंकों की, भाई bank सुन, जो भी तेरे कस्टमर के साथ एग्रीमेंट है इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ लॉकर, उसको फिर दोबारा रिन्यू करिए। ओके, फिर से रिन्यू करने के लिए कहा है। आरबीआई ने रिवाइज करी थी गाइडलाइंस अगस्त 2021 में। ओके, आरबीआई ने एडवाइस किया बैंकों की आपको सीसीटीवी कैमरा इंस्टॉल करना है एंट्री पर और एग्जिट पर, और कम से कम आप 180 दिन की रिकॉर्डिंग अपने पास रखेंगे। ये सब स्टेटमेंट में लिखा है एग्जाम में, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। आप सीसीटीवी कैमरा को एंट्री और एग्जिट पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट पे इंस्टॉल करेंगे और जो रिकॉर्डिंग होगी उसको कम से कम 180 दिन के लिए आपको रखना पड़ेगा। Depositors can now get up to 100 time bank charges. जो भी आप bank चार्जेस पे कर रहे हो उसका आपको 100 गुना मिलेगा। यही पॉइंट एग्जाम में आएगा, 100 गुना मिलेगा if valuable stored in the vault are reset, okay, और लॉस्ट ड्यू टू फायर और बिल्डिंग कोलैप्स। भाई बिल्डिंग कोलैप्स हो गई, आग लग गई, उस कारण से आपका सामान खो गया या फिर चोरी हो गया, उस केस में आपको जो bank चार्जेस है उसका 100 गुना मिलेगा। तो जमाकर्ताओं को अब bank शुल्क का 100 गुना तक मिल सकता अगर आग या इमारत गिरने के कारण तिजोरी में रखा कीमती सामान लूट लिया जाता है, ओके, या फिर बेटा खो जाता है, लूट लिया जाता है या खो जाता है। क्लियर है? आगे, bank shall not liable, bank उत्तरदायी नहीं होगा, bank का कोई दायित्व नहीं बनता, bank जिम्मेदार नहीं है फॉर एनी डैमेज और loss of content of locker originating from natural calamity act of God. अब बेटा नेचुरल कैलेमिटी आ गई, ओके, कोई भी मतलब प्राकृतिक आपदा आ गई या दैविक कृत्य हो गए, ठीक है, एक्ट ऑफ गॉड मतलब नेचुरल कैलेमिटी, तो उससे उत्पन्न लॉकर के किसी भी क्षति और सामग्री के नुकसान के लिए bank उत्तरदायी नहीं होगा। समझ में आ गया? bank उत्तरदायी कब है, कब उत्तरदायी नहीं है, क्या 180 दिन है, ठीक है, ये क्लियर होना चाहिए, कितना चार्जेस का मिलेगा, वो सारे पॉइंट आपके क्लियर होने चाहिए। Okay done, next news.
Indian female wrestler Antim Panghal, इनको नॉमिनेट किया गया है United World Wrestling Rising Star of the Year के सम्मान के रूप में। ध्यान से सुनना, इन, ये इकलौती नहीं है जिनको नॉमिनेट किया गया है, और भी है जिनको नॉमिनेट किया गया है। ओके, तो भारतीय महिला पहलवान अंतिम फंगाल, इनको United World Wrestling Rising Star of the Year के सम्मान के लिए नामांकित किया गया है, नॉमिनेट किया गया है। इनके साथ साथ और पाँच वीमेन है जिनको नॉमिनेट किया गया इस अवार्ड के लिए। उसमें नो नो का Ozaki, okay, no no का Ozaki of Japan, Amit Elor of US, Emma Malmgren of Sweden and Andreea Ana of Romania. बाप रे बाप, नाम देखिए। तो और महिलाओं में इनके अलावा कौन है? तो जापान की नोनोका ओजो ओजाकी, अमेरिका की अमित एलोर, ओके, स्वीडन की एमा मालमग्रेन और बेटा रोमानिया की एंड्री एना, इन पाँचों को यहाँ पर नॉमिनेट किया गया है। मतलब पंगाल को जोड़ते हुए पाँच लोगों को यहाँ पर United World Wrestling Rising Star of the Year के तौर पर नॉमिनेट किया गया। डन, ठीक है। आज मेरा बर्थडे है तो मधुली जी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएँ, ठीक है। नेक्स्ट समझना, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग 1912 में फॉर्मेशन हुआ था, स्विट्जरलैंड के लॉजन में इसका मुख्यालय है और लालोविक, ओके, इसके अध्यक्ष हैं, नीनेद लालोविक इसके अध्यक्ष हैं। दो हज़ार बाईस की जो वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप है सर्बिया के बेलग्रेड में होगी, इसको भी याद रखना। दो हज़ार बाईस की वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप कहाँ पर होगी? सर्बिया बेलग्रेड, ये वेन्यू है। इसके अलावा यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने अभी कुछ दिन पहले अनाउंस किया है कि जो एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 है उसको इंडिया होस्ट करेगा, मतलब भारत के न्यू दिल्ली में, ओके, इंडिया की कैपिटल, इंडिया की राजधानी नई दिल्ली है, वहाँ पर एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 को आयोजित किया जाएगा। ये यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने अनाउंस किया था। 2022 की वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप का वेन्यू सर्बिया का बेलग्रेड है। क्लियर है भाइयों? नेक्स्ट, भारतीय badminton star PV Sindhu, super important news है। भारतीय badminton star PV Sindhu, PV Sindhu की बात करें तो इकलौती प्लेयर हैं जिनको कि फोर्ब्स की हाईएस्ट पेड फीमेल एथलीट की लिस्ट में टॉप 25 में शुमार किया गया है। मतलब India badminton star PV Sindhu only Indian player है, इकलौती भारतीय प्लेयर है जो कि फोर्ब्स की, फोर्ब्स के 25 इन्होंने एथलीट बता दिए कि जो सबसे ज्यादा कमाते हैं, उन कमाने वालों में मात्र एक भारतीय जिनका नंबर बारहवां आता है, उनका भी नंबर बारहवां आता है। तो PV Sindhu only Indian player top 25 Forbes annual list of highest paid female athlete in the world. Okay, अब ये जो सिंधु है, इन्होंने, इनको जो स्थान दिया गया बारहवां स्थान दिया गया है।
सात मिलियन यूएस डॉलर टोटल इनकी अर्निंग रही थी, जिसके साथ ये सातवें नंबर पे रही। जापान की जो टेनिस स्टार है नाओकी ओसा, नाओमी ओसाका, ये पहले नंबर पे रही थी। मतलब इस लिस्ट में टॉप 25 में बात करें तो पहले नंबर पे कौन है? जापान की नाओमी ओसाका, ठीक है, टेनिस स्टार है, ये याद रखना, टेनिस से संबंधित है। तीसरा साल है, लगातार तीसरा साल है जब ओसाका है फोर्ब्स की एनुअल लिस्ट में टॉप पर रही है। मतलब वर्ल्ड की हाईएस्ट पेड अगर फीमेल एथलीट कोई है तो वो है Naomi Osaka, okay, Naomi Osaka. For the record Osaka और सेरेना की बात करें, ओनली टू वीमेन है, इकलौती दो महिलाएँ हैं ओसाका और सेरेना, जो कि टॉप 20, टॉप 50 फोर्ब्स लिस्ट में world highest paid athlete list में हमेशा रहती हैं। तो for the record Osaka Serena are only two women who are placed in the top 50 of Forbes list of world highest. इस लाइन को स्किप भी कर सकते हो कि रिकॉर्ड के लिए अमेरिका, ओसाका और सेरेना केवल दो महिलाएँ जिन्हें फोर्ब्स की दुनिया की सबसे अधिक कमाई वाले एथलीटों की सूची में शीर्ष में रखा गया है। इसको स्किप कर सकते हो, ठीक है, इसको छोड़िए, आप सिर्फ इतना याद रखिए, पहली तीन लाइन है। मैं आपको लिस्ट दिखा रहा हूं, इसको जरा देखना। नाओमी ओसाका जापान की पहले नंबर पे है 51.1 मिलियन यूएस डॉलर अर्निंग के साथ, 51.1 मिलियन यूएस। अब आप कहोगे सर क्या ये अमाउंट याद रखना पड़ेगा? एलआईसी का पेपर था 2019 की बात थी, सेकंड शिफ्ट का पेपर था, उसमें क्वेश्चन आया था मुकेश अंबानी की नेटवर्थ पूछी गई थी। तब से मेरे दिमाग में एक चीज तो है, नेटवर्थ तो भाई भूलूँगा नहीं पढ़ाना, ठीक है। 51.1 मिलियन यूएस डॉलर कुछ भी पूछ सकता है। 51.1 मिलियन यूएस डॉलर के साथ नाओमी ओसाका जापान की टेनिस से संबंधित है पहले नंबर पे। सेरेना विलियम्स यूएसए की टेनिस से संबंधित है 41.3 मिलियन, ठीक है। एलिन गु, ओके, ये दिख रहा है ना आपको, ये ये महिलाएँ मोहतरमा दिख रही हैं, ठीक है, खूबसूरत। तो इनका नाम याद रखना, ये इनका नाम क्या है, एलिनी गु, ओके, चाइना से है, स्काइंग से संबंधित है, 20.1 मिलियन यूएस डॉलर, ओके, 20.1 मिलियन यूएस डॉलर। ये आपकी नाओमी ओसाका हो गई, आपकी मतलब बेटा ये जापान की, आपकी नहीं, जापान की, ठीक है, यूएसए की सेरेना विलियम्स हो गई। और तीसरा बेटा यहाँ पर याद रखना ये चाइना की है, नॉट आपकी, ओके। ये तीन है, उसके बाद पढ़ सकते हो आप। फोर पे एमा रादुकानु है, ईगा स्वेटेक पांचवे पे है, फिर वीनस विलियम है, कोको गॉफ है, सिमोन बाइल्स है, और फिर बारहवें नंबर पे पीवी सिंधु आ जाती है। क्लियर है भाइयों? ठीक है, डन। नेक्स्ट, हिम्मत टूटती है ना लोगों की, सात वर्ष का है छोटा सा लड़का, ठीक है, और क्या रिकॉर्ड बना रहा है जरा देखो, ठीक है। Junior international badminton championship Malaysia में रही थी और junior international badminton championship title जीता है गैटो सोरा ने, गैटो सोरा ने। तो गैटो सोरा एक बार फिर से अरुणाचल को इन्होंने प्राउड गौरवान्वित किया है। Top arena junior international badminton championship title जीतकर, बैडमिंटन चैंपियनशिप टाइटल जीतकर बैडमिंटन से संबंधित है।
In the below nine years category in Kuala Lumpur Malaysia. तो मलेशिया के कुआलालंपुर में अभी एक arena junior international badminton championship रही थी और उसमें नौ वर्ष से कम का बच्चा है, सात वर्ष का मात्र, और इसने ये टाइटल अपने नाम किया है। ओके, इन्होंने मलेशिया के जैरिल ते को हराकर ये टाइटल अपने नाम किया था। मलेशिया के, मलेशिया के जैरिल थे, ओके, जैरिल थे ऑफ मलेशिया, इनको हराकर ये टाइटल इन्होंने अपने नाम किया। ये इनका सेकंड इंटरनेशनल बैडमिंटन टाइटल है इन दो महीनों में। इससे पहले अभी इन्होंने नवंबर में, नवंबर में बीटीवाई योनेक्स सिंगा चैंपियनशिप जीती थी जो कि थाईलैंड के बैंकॉक में रही थी। तो अभी थाईलैंड के बैंकॉक में भी भाई टाइटल जीत कर आया है अपना छुटकू बेटा, सात साल का है। और गेटो सोरा ने इन्होंने, इनका नाम है, बैडमिंटन से संबंधित है, junior international badminton championship title भी इन्होंने अपने नाम किया है। क्लियर है भाइयों? डन। नेक्स्ट एक और news, national food security act for one year. इसका मतलब क्या है, इसको जरा समझना तसल्ली से, ठीक है। इस news को समझने के लिए मुझे भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखनी पड़ी थी। मैंने कहा यार news बड़ी इंटरेस्टिंग है, इसको थोड़ा और घुस के पढ़ते हैं, क्योंकि ऊपर ऊपर से पढ़ने पर इसमें क्या समझ में है वो पहले बताता हूं। यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है कि जो इक्यासी करोड़ बेनिफिशियरी है covered under the national food security act, national food security act के तहत कवर इक्यासी करोड़ परिवारों को, बेनिफिशियरीज को, लोगों को एक साल के लिए फ्री में फूड ग्रेन दिया जाएगा। फ्री में यहां पर बेटा खाद्यान्न प्रदान जो है मुफ्त में दिए जाएंगे। हम लोगों ने एक योजना पढ़ी थी, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। मेरा सवाल आपसे यह है, क्या इस ही योजना को एक साल के लिए एक्सटेंड किया गया? यस और नो, यस और नो मेरे भाई। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जिसके तहत फ्री में फूड ग्रेन दिया जा रहा है, क्या इसी योजना को एक साल के लिए एक्सटेंड किया गया है? बताइए जरा, देखे तो सही कितने लोग क्या जवाब देते हैं। घुस जाओ सर news में। बेटा अगर मैं नहीं घुसूंगा news में तो एग्जामिनर घुस जाएगा, फिर क्या करोगे? फिर तुम क्या करोगे बेटा? तुम फिर सरकारी छोड़कर प्राइवेट में घुस जाना, ठीक है? क्या पढ़ लिया करो, ठेकेदार बने फिरते हो। Yes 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 yes, ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। यस, दिसंबर दो हज़ार तक ही थी ये योजना। यस सर, एक साल कब तक एक्सटेंड कर दिया गया? एक साल कब तक एक्सटेंड कर दिया गया? दिसंबर 2022 तक थी ये, कब तक एक साल एक्सटेंड कर दिया गया? ओके।
ओके, एग्जैक्ट डेट दिसंबर 2023। तो इन महानुभावों, इन महानुभावों के लिए एक बार क्लैपिंग बनती है, ठीक है, क्लैपिंग। बेटा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट अलग, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अलग। मैंने बहुतों को देखा है पढ़ते हुए लिखा हुआ कि भाई इस योजना को मर्ज कर दिया गया है, या इस योजना को खत्म कर दिया गया है, या इस योजना को एक साल एक्सटेंड कर दिया गया, ये भी लिखा एक साल एक्सटेंड कर दिया गया। भाई ये गलत है, एक साल एक्सटेंड नहीं की गई है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना डिसकंटिन्यूड, ओके, खत्म कर दी गई है। दिसंबर 2022 उसकी लास्ट डेट थी, ये भ्रम दिमाग से निकालो, ओके। और ये जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, अब आपको मैं बता दूँ इसके पीछे क्या है। पहले तो प्रधानमंत्री जो गरीब कल्याण अन्न योजना, उसके तहत फ्री में फूड ग्रेन दिए जा रहे थे, खाद्यान्न पदार्थ, प्रदान, पदार्थ दिए जा रहे थे, ठीक है, खाद्यान्न दिए जा रहे थे। अब उनको जो दिए जा रहे थे बेटा वो दिसंबर 2022 उसकी लास्ट डेट थी, उसको खत्म किया गया। लेकिन अब यार इन्होंने कहा कि क्या किया जाए, क्योंकि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत तो हम जो भी देते हैं उसके लिए एक रुपया, दो रुपया, तीन रुपया चार्ज करते हैं। तो इन्होंने कहा 35 किलोग्राम तक तो हम लोग बिल्कुल फ्री में देंगे। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में ही मर्ज कर दी गई प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, और उसके तहत 35 किलोग्राम तक फ्री दिया जाएगा। और इससे कितने को लोगों को फायदा मिलेगा, तो वह 81 करोड़ बेनिफिशियरीज है इसके तहत। ये है यहां पर ये, और रट के बैठे हुए हो कि फिर कहते हो पढ़ाए हुए एग्जाम में नहीं आया, क्योंकि पढ़ के नहीं जाते हो इसलिए नहीं आया। समझो जरा, बिग कैबिनेट डिसीजन है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है, इसको डिसकंटिन्यू किया गया है। अब लोगों को 5 किलो फ्री में राशन दिया जाएगा, national food security act, okay. तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत एक साल के लिए फ्री में राशन दिया जाएगा, ये यहां पर पॉइंट है, जिससे कि 81 करोड़ बेनिफिशियरीज यहां पर बन रहे हैं। अब इस न्यूज को थोड़ा घुस के पढ़ते हैं, क्योंकि एग्जामिनर घुस के पूछता है, ठीक है, तो जरा समझते हैं। जो बेनिफिशियरी फैमिली है उनको कैरल्स के लिए, ओके, 1 रुपया, वीट के लिए 2 रुपया और राइस के लिए 3 रुपए, ध्यान से देखना। लाभार्थी परिवार जो मोटे अनाज के लिए 1 रुपए, गेहूं के लिए 2 रुपए और चावल के लिए 3 रुपए प्रति किलोग्राम भुगतान करते थे, करते थे। अब अगले साल एक वर्ष के लिए यानी दिसंबर 2023 के तक के लिए उन्हें प्रतिमाह 25 किलोग्राम खाद्यान्न मुफ्त में मिलेगा। ये है वो 81 करोड़ बेनिफिशियरी जो दिख रहा है ना यहां पर, कि ये जो 81 करोड़ बेनिफिशियरी है लिखा हुआ है, 81 करोड़ बेनिफिशियरी कौन से हैं? असल में नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत पहले पैसा देना पड़ता था, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में फ्री में था, बट यहां पर 1 रुपया 2 रुपया चावल खरीदने के लिए, मोटे अनाज के लिए, गेहूं खरीदने के लिए देना पड़ता था। लेकिन इन्होंने अब एक पॉइंट बोल दिया कि अब अगले एक वर्ष के लिए प्रतिमाह 25 किलोग्राम खाद्यान्न मुफ्त में मिलेगा, साथ ही साथ दिसंबर 2023 तक हर महीने 5 किलोग्राम और मुफ्त मिलेगा। ओके, मतलब ये तो वो है जो कि इसमें कवर है, और अन्य के लिए बोला है अन्य को दिसंबर 2023 तक हर महीने 5 किलोग्राम मुफ्त में दिया जाएगा। तो अदर्स कितना गेट करेंगे? 5 kilogram free each month till December 2023। Clear है भाई? आगे समझिए। अभी तक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण जो अन्य योजना है इसको अप्रैल 2020 में लॉन्च किया गया था। दिसंबर 31 2022 इसकी लास्ट डेट थी, इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, ये पॉइंट याद रखना। सेंटर ने कहा है कि इसको अब एडिशनल अमाउंट 2 लाख करोड़ रुपए और इस स्कीम पर खर्च करना पड़ेगा। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत अब उसको 2 लाख करोड़ रुपए का एडिशनल भार अब उसके ऊपर आ जाएगा, केंद्र के ऊपर आ जाएगा। प्राइम मिनिस्टर जी ने डिसीजन लिया है फ्री फूड ग्रेन देने का इक्यासी पॉइंट इक्यासी दशमलव तीन पांच करोड़ जो पीपल है उन जो कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत कवर है उनको यहां पर कहा गया है। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जितने भी परिवार कवर है इक्यासी दशमलव तीन पांच करोड़ लोग, उन सभी को फ्री में फूड ग्रेन दिया जाएगा। समझ में आ गई योजना? समझ में आ गई न्यूज? एग्जामिनर ने फ्री वाला भी पूछता है, कितना फ्री में मिल रहा है, कब तक डेट है, ये सब पूछेगा। तो एक एक पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट बनेगा। एक और योजना, एक और पॉइंट है, इसके बाद एक और योजना पढ़ाऊंगा। भारत बायोटेक की एक नेजल कोविड वैक्सीन है, इसको एज अ बूस्टर अलाउड किया है। ओके, अब सवाल उठता है कि जो भारत बायोटेक ने एक वैक्सीन बनाई है कोविड नाइनटीन के अगेंस्ट में, ओके, नेजल कोविड वैक्सीन है, नेजल कोविड वैक्सीन। अब सवाल यह है कि भाई ये जो नेजल कोविड वैक्सीन है इसको बूस्टर के लिए तो अवेलेबल करा दिया, इसका नाम क्या है? समझ रहे नहीं समझ रहे? भारत बायोटेक का जो नेजल कोविड वैक्सीन है उसको बूस्टर के रूप में उपलब्ध है। भाई स्थिति बड़ी बदतर है चाइना की, सच बता रहा हूं। कल का द हिंदू पढ़ रहा था मैं, परसों का द हिंदू पढ़ रहा था, पांच half million cases per day, half million cases per day, half million, रोंगटे खड़े हो जाएंगे भाई। स्थिति बदतर है चाइना की सच में। और ये चाइना की स्थिति बदतर होती है तो उसका इंपैक्ट इंडिया पे भी आता है। तो आप लोगों से थोड़ी गुजारिश है कि मास्क वास्क पहन के चलिए, ठीक है, मास्क वियर करिए, थोड़ा ध्यान रखिए, ठीक है। ये जो भीड़ भाड़ वाले अब न्यू ईयर आने वाला है तो खूब बेटा चलेगा, हम भी होंगे, सब लोग होंगे कहीं ना कहीं, भाई आप दूर नहीं हो सकते हर चीज से, ऑफिस भी जाना पड़ेगा, तो थोड़ा ध्यान रखिए, प्रिकॉशन रख सकते हैं वो ज्यादा बढ़िया बेटा, ठीक है। इस न्यूज को समझना। तो ये वर्ल्ड की फर्स्ट इंट्रानेजल वैक्सीन है जो कि अप्रूव की गई थी यूज के लिए। नेजल वैक्सीन का नाम है B B B one five four और इसको अप्रूवल नवंबर में मिल गई थी रेस्ट्रिक्टेड यूज के लिए। ओके, अब इसका जो नाम है ना, जिस ब्रांड जिस नेम से इसको जाना जाता है, इसका नाम है इनकोवैक। ओके, इनकोवैक। तो भारत बायोटेक की जो इंट्रानेजल कोविड नाइनटीन वैक्सीन है उसका <coughs> इनकोवैक, ये नाम जरूर याद रखना बेटा, इनकोवैक। ओके, इनकोवैक। अब तक राशन दो बार था एनएसएफ पैसे से, अब अब फ्री है। ओके चलो इसे पढ़ लो यहाँ। नेजल कोविड वैक्सीन इनकोवैक की बात कर रहे हैं, को developed by Hyderabad based Bharat, Bharat Biotech. ये भारत बायोटेक और यूएस बेस्ड वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी ने दोनों ने मिलकर इसको तैयार किया है। तो ये भी याद रखना कि ये जो इन ये जो इनकोवैक है, ओके, इनकोवैक है, ये भारत बायोटेक ने और यूएस बेस्ड वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी है, इसके द्वारा इसको तैयार किया गया nasal covid vaccine. Bharat Biotech उन्नीस सौ छियानवे में बना था, हैदराबाद इसका हेडक्वार्टर और कृष्णा एला।
CMD, okay, Krishna Ella CMD, clear. Next, Gautam Adani का एनडीटीवी में जो स्टेक है वो 64.7% हो जाएगा। कैसे हो जाएगा उसको समझते हैं। अभी तक इनका स्टेक 64.7, मेजॉरिटी स्टेक इनके पास नहीं था, मेजॉरिटी स्टेक इनके पास नहीं था, अब इनके पास मेजॉरिटी स्टेक है, मोर देन मेजॉरिटी स्टेक है, 64.7% एनडीटीवी का स्टेक इनके पास होगा। ओके, तो प्रणॉय रॉय और Radhika Roy founder promoter of NDTV, यहां से कहानी शुरू होती है। एनडीटीवी के जो फाउंडर प्रमोटर है, एक का नाम है प्रणॉय रॉय और एक का नाम है राधिका रॉय। तो ये जो रॉय है, ओके, इन दोनों ने अपनी 27.26% हिस्सेदारी, इनके पास कुल मिलाकर 32.36% हिस्सेदारी है, 32.36% हिस्सेदारी, उसमें से 5% तो अपने पास रख ली है, और उसके बाद जो बचती है 27.26% हिस्सेदारी वो इन्होंने अडानी ग्रुप है उसको बेच दी है। ओके, जबकि 5% की जो हिस्सेदारी रहेगी as per regulatory filing, okay, वो इनके पास रहने वाली। सिंपल शब्दों में 32.36% में से 26, 27.26% हिस्सेदारी अब किनके पास आ गई? अडानी जी के पास आ गई। अब अडानी ग्रुप जिनके पास पहले से 37.44% हिस्सेदारी थी, अब वो कितनी हो जाएगी? 64.71, 64.71। क्लियर भाइयों? डन, समझ में आ गया, क्लियर हो गया? कोई भक्त होना चाहिए तो ऐसा भक्त नहीं होना चाहिए भाई। मोदी जी ने देख भाई ये अपने लिए सही नहीं बोल रहा है, अरे मोदी जी क्या दिक्कत आ रही है, खरीद ले, अरे मतलब सोच रहे हो नहीं सोच रहे हो, चैनल ही खत्म बेटा, ठीक है, चैनल ही खत्म। Prannoy Roy, Radhika Roy, founder promoter of NDTV, ठीक है, और रॉय ने अपनी हिस्सेदारी 27.26% बेच दी है, ठीक है, 32.36% थी, <coughs> किसको बेच दी है? अडानी जी को यहां पर बेच दी है। क्लियर है भाई? नेक्स्ट यार, यूनियन कैबिनेट ने, ये news भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है, कोई भी news जहां पर आपको जरूरी होता है थोड़ा फोकस होकर पढ़ना, वो मुझे, मुझे बड़ी बढ़िया लगती है, क्योंकि अदरवाइज वन लाइनर का तो जमाना चल रहा है, बट जितने भी आपके सोशो इकोनॉमिक यूं कह सकते हैं बेटा सोशल इश्यूज हैं, ओके, उनको अगर हम लोग पढ़ते हैं तो बड़ा मजा आता है, ठीक है। मजा क्यों आता है? क्योंकि पढ़कर हमें पता है यहां से निश्चित एग्जाम में क्वेश्चन बनना है। अब ये वन रैंक वन पेंशन है क्या, पहले तो ये समझना जरूरी है। मैं निश्चित बता रहा हूं आप में से 90% ऐसे लोग होंगे जिनको वन रैंक वन पेंशन नहीं पता होगा, बस रट्टा मार के बैठे होंगे one rank one pension, one rank one pension, one rank one pension, है कि नहीं है मेरे भाई? गलत नहीं बोल रहा हूं, पहले इसको समझेंगे। दूसरा, ये जो योजना है जब पहले से चल रही थी तो इसमें अब क्या किया गया है, इसमें कुछ चीजें रिवाइज की गई है। अब रिवीजन करने का मतलब क्या है उसको भी समझेंगे। तो यूनियन कैबिनेट, मैंने बोला तीन चीजों को यहां पर, एक तो मैंने कोपरा के बारे में पढ़ाया था, दूसरा मैंने आपको नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में पढ़ाया, तीसरी आज की यार ये, ये news है। तो यूनियन कैबिनेट ने अभी पेंशन जो रिवीजन है for retirees, okay, armed forces and their family under one rank one pension scheme which has been delayed since July 2019। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वन रैंक वन पेंशन योजना के तहत जो सशस्त्र बल और उनके परिवारों के सेवानिवृत्त लोग हैं, जो भी रिटायर्ड पर्सन हैं, उनके लिए जो पेंशन संशोधन है उसको मंजूरी दी। ये जुलाई 2019 से विलंबित है, इसको समझे।
ओके सर मोदी, अरे मैं किसी को नहीं बोला, मोदी जी भाई अपने प्रधानमंत्री जी, I am not Kejriwal मेरे दोस्त <laughs> जो मैं नेगेटिव बोलूँगा भाई, सीधी सी बात है, सिस्टम में रहना है तो राधे राधे कहना है, ठीक है। अगर नहीं सिस्टम में रहना तो कोई दिक्कत नहीं है, तो बढ़िया तरीके से करते रहिए। देखो यार, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आएगी, पॉलिटिकल पार्टी सेम काम करती है, कोई अलग काम नहीं करेगी, ये निश्चित आप देखना। हर एक पॉलिटिकल पार्टी, एक ने बड़ा बढ़िया कहा था कि आप वोट किस पॉलिटिकल पार्टी को देखना चाहेंगे, तो कहेंगे जो सबसे कम करप्ट है, मतलब ऑल ए आर बी, ओके, समझ रहे हो नहीं, लेकिन जो सबसे कम करप्ट है उसको हम देंगे। आप हर एक व्यक्ति से उम्मीद नहीं कर सकते इतने बड़े स्तर पे कि बेहतर कर पाए। जैसे कि हम भी एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में है तो हम इस चीज को अनुभव करते कि हमारे से जो साथ में काम कर रहे हैं, हमारे से ऊपर काम कर रहे हैं, हमारे से जो अभी नए ज्वाइन है वो काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई बेटा कुछ ना कुछ तो ऐसी चीजें होती रहती जो हमें ये रियलाइज कराती कि यहाँ सुधार की जरूरत है। तो बेटा कहीं ना कहीं अगर हम लोग उस तरफ जाके भी देखें, अब छोड़ो पॉलिटिकल होगा राजनीतिक होगा तो कुछ कहेंगे यार आप सपोर्टर हैं, आप सपोर्टर नहीं है ना, ऑल सारी चीजें इससे साइड हटते हैं, लेकिन मुद्दे की बात पर आते हैं, अपनी योजना स्किप हो जाएगी, समय हो चुका है, ऊपर ही चल रहा है। क्या है one rank one pension scheme? तो one rank one pension scheme का मतलब है कि जो भी सशस्त्र बल से रिटायर होने वाले समान रैंक वाले अफसर होंगे उनको समान पेंशन भले वो कभी भी रिटायर हुए दी जाएगी। ध्यान से सुनिएगा, वन रैंक वन पेंशन का मतलब क्या है? उनका मतलब है कि जो भी सशस्त्र बल से रिटायर होने वाले समान रैंक वाले अफसर हैं उनको समान पेंशन दी जाएगी जो वो कभी भी रिटायर होंगे। ओके, तो 1980 में रिटायर हुए कर्नल और आज रिटायर होने वाले कर्नल को एक जैसी पेंशन, ठीक है, ये है वन रैंक वन पेंशन। अब जरा समझना है क्या, इस योजना के तहत वन रैंक वन पेंशन योजना के तहत 20 लाख लोग कवर थे। 20 लाख, मैं 25 लाख पे टिक किया हूँ, लेकिन 20 लाख लोग कवर थे अभी तक, 20 लाख पीपल कवर थे। अब इसको रिवाइज किया गया, इसमें नए और ऐड किए गए 4.52 लाख न्यू बेनिफिशियरी ऐड किए। ये है यहाँ पर इस योजना का वीक पॉइंट, या यूँ कहें इस योजना का जो पकड़ने वाला पॉइंट कि कहाँ से योजना शुरू हुई है। इसमें 20 लाख बेनिफिशियरी थे पहले, 20 लाख बेनिफिशियरी थे, 20 लाख, अब उनमें 4.52 लाख और नए जोड़ दिए गए हैं। कुल मिलाकर जो बेनिफिशियरी हो चुके हैं वो 25.13 लाख हुए हैं। अब ये जो 4.52 लाख नए बेनिफिशियरी जोड़े गए, इससे सालाना खर्चा और कितना बढ़ गया है, तो वो सालाना जो खर्चा बढ़ा है वो 8,450 करोड़ रुपए बढ़ गया है। तो estimated annual expenditure for implementation of the revision has been calculated 8450 crore, 8,450 crore रुपए। अब इन्होंने कहा है कि जो व्यक्ति हैं जिनको कि जोड़ा गया यहाँ पर 4.52 लाख, अब भाई किसी को एरियर तो दिया जाएगा, बकाया तो दिया जाएगा, तो बकाया जो दिया जा रहा है वो 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2022 तक का है, और ये जो बकाया बनता है वो है तेईस करोड़ रुपए। इसको भी जरूर याद रखना कि एरियर बकाया जो दिया जाएगा वो 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2022 तक का कैलकुलेट किया जा रहा है, तेईस हजार छह सौ अड़तीस करोड़ रुपए बकाया के तौर पर दिए जाएंगे। आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल जिनका रिटायरमेंट 30 जून 2019 तक हुआ वो कवर होंगे, और 1 जुलाई 2014 के बाद के जो भी प्रीमेच्योर रिटायरी हैं, प्रीमेच्योर रिटायरी मतलब जिन्होंने कहीं ना कहीं वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लिया, समय से पहले रिटायरमेंट ले लिया 1 जुलाई 2014 के बाद से, उनको इसमें कवर नहीं किया जा रहा है। आप कहोगे सर इतना घुसकर पढ़ने की जरूरत क्यों? बेटा स्टेटमेंट लिखा हुआ 1 2 3, और उसमें ऐसे ही पॉइंट लिखे होंगे, तब ये सिर के ऊपर जा रहा होगा, तब ये सिर के ऊपर जा रहा होगा। अभी बेटा सिर के समान तो जा रहा है नहीं, अभी ऊपर भी जा रहा है, तो अभी समझ लेंगे, एक बार पढ़ लेंगे, दो बार पढ़ लेंगे, तीन बार पढ़ लेंगे, समझ में आ जाएगा कि पहले 20 से 25 कर दिए गए, सालाना खर्चा 8,000 करोड़ के लगभग है, एरियर इतने समय से इतने समय के बीच में इतना दिया जाएगा बकाया, ओके, बकाया बनना निश्चित है बेटा। अब इसके अलावा इन्होंने एक पॉइंट और बोला कि कौन कवर है, तो 30 जून 2019 तक जो भी रिटायरमेंट लिया है आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल उनको कवर किया गया है। 1 जुलाई 2014 के बाद के विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जुलाई 2014 अगर किसी ने प्रीमेच्योर रिटायरमेंट लिया वो इसमें कवर नहीं है। Okay done. Revise pension under one rank one pension benefit to be extended, इतने लोगों को दिया जाएगा। आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल जिनका रिटायरमेंट 30 जून 2019 तक हुआ वो इसमें कवर होंगे। एस्टिमेटेड एनुअल एक्सपेंडिचर 8,450 करोड़ रुपए का है, 31% डियरनेस रिलीफ के साथ। ओके, एरियर जो होगा वो 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2022 तक 23,638 करोड़ रुपए बनता है। क्लियर है भाइयों? डन, मजा आ गया, क्लियर हो गया भाई। कंटेंट पसंद है लाइक जरूर करते चलना, पहली दफा जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके, अब सोचो इस कंटेंट को बनाने में अगर मुझे 6 घंटे 6.5 घंटे लग गए थे तो उसके लिए निश्चित ही कहीं ना कहीं मैंने आर एन डी भी पीछे की होगी। बेटा एक न्यूज को एक्सप्लेन करने के लिए ना लगता है आपको मुश्किल से 5 मिनट, बट उसको एग्जैक्ट समझने के लिए हमें कम से कम आधा आधा पौन पौन घंटा भी लग जाता है, कभी कभी बहुत समय भी लग जाता है। कुछ लोग कहते हैं ना अरे सर आइए वन नेक्स्ट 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 करते हैं, तो ये छुरियां चलाते हैं, ठीक है। अब ये तुम्हारी छुरियां जब चलती हैं जब आपने मेहनत की और बच्चा कहता है नेक्स्ट, तो बेकार बड़ा बुरा लगता है। तो अगर जुड़े हो पहली दफा कम से कम 3 दिन जुड़िएगा। I know content थोड़ा एक, एक नंबर ऊपर लेके मैं चल रहा हूं, बट I know कि यार एग्जाम में यही पूछा जा रहा है, ठीक है। यहाँ तालियां बटोर के कुछ नहीं होगा, और एग्जाम में अगर आप बेटा कुछ नहीं करके आएंगे तो फिर वो गालियां बटोर के भी कुछ नहीं होगा, <laughs> समझ रहे हो। तो अभी की, अभी के लिए थोड़ी मेहनत कर लेते हैं, तब मेरे को गालियां कम खानी पड़ेंगी, नहीं तो क्या होगा यहाँ मैं वन लाइनर तुम्हें कराता रहूंगा, वहां तुम ऐसी की तैसी यार है, क्या पढ़ाता है, कुछ आता नहीं एग्जाम में, फिर तो ऐसा करोगे। बड़ा बढ़िया लगता है जब बच्चा कहता है अरे सर 70%, 75%, 78%, 80% आपके पढ़ाए हुए में से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये बड़ा बढ़िया लगता है, ठीक है। थोड़ा समझा करो इस बात को। पेटीएम ने HDFC Ergo general insurance के साथ अभी एक समझौता किया है। अब ये जो समझौता इन्होंने किया है किस चीज के लिए किया था, इन्होंने अभी एक पेटीएम पेमेंट प्रोटेक्ट करके इंश्योरेंस प्लान लॉन्च किया। किस चीज के लिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे आप यूपीआई से पेमेंट करते हो ऐप के माध्यम से, वॉलेट के माध्यम से, करते हो कि नहीं करते हो? तो इंश्योरेंस दिया जा रहा है दस हजार रुपए तक के ट्रांजेक्शन का। तो user can secure themselves against mobile fraudulent transaction up to दस हजार। तो दस हजार रुपए तक का अगर मोबाइल फ्रॉड ट्रांजेक्शन है, उससे उस दस हजार रुपए तक के अमाउंट का आप इंश्योरेंस करा सकते हो यूपीआई के थ्रू ट्रांजेक्शन करने के लिए ऐप और वॉलेट के माध्यम से। इसको लेकर H D F C Ergo general insurance और पेटीएम ने पेटीएम पेमेंट प्रोटेक्ट लॉन्च किया, Paytm payment protect. Okay, last news, PNB ने, देखो पीएनबी के एप्लीकेशन है पीएनबी वन। अब पीएनबी वन जो है, अब आप आधार क्रेडेंशियल के माध्यम से खुद को रजिस्टर कर सकते हैं इस, इस एप्लीकेशन पे। तो पंजाब नेशनल bank ने कहा है अपने कस्टमर को कि भाई तुम पीएनबी में तुम्हारा खाता है तो इस एप्लीकेशन पे जाओ पीएनबी वन पे और अपने आधार डेटा के माध्यम से भी खुद को रजिस्टर्ड कर सकते हो, ओटीपी आएगा, ठीक है, उससे रजिस्टर कर सकते हो। और इस तरीके की सेवा देने वाला ये पहला bank है जिसने कि इस तरीके की सुविधा दी है कि आधार के माध्यम से पीएनबी वन एप्लीकेशन पर रजिस्ट्रेशन दिया है। इस तरीके की सुविधा देने वाला ये first bank in India to introduce this category of onboarding. Okay, clear है भाई? डन, समझ में आ गया, मजा आ गया, क्लियर हो गया। ड्रोन स्टार्टअप गरुड़ एरोस्पेस को D director general of civil aviation approval मिल गई। क्या है मतलब इसका? तो ड्रोन स्टार्टअप जो है गरुड़ एरोस्पेस, उसको नागरिक उड्डयन महानिदेशालय की मंजूरी मिली। किस चीज के लिए मंजूरी मिली है? पतंग उड़ाने के लिए। बेटा पतंग उड़ाने के लिए तो नहीं मिली होगी। अब इसको अप्रूवल मिली है, जरा समझते हैं किस चीज की। देखो दो चीजों की जरूरत है। आज के टाइम में लोगों को ड्रोन उड़ाना नहीं आता, ड्रोन की ट्रेनिंग भी दी जाएगी जो कि सच में जिनको देनी जानी चाहिए। ओके, समझ रहे हैं? तो लोगों को स्किल भी किया जाएगा ड्रोन के क्षेत्र में। उसके अलावा इन्होंने क्या अप्रूवल दी वो समझ लेते हैं। तो ड्रोन मैन्युफैक्चरर गरुड़ एरोस्पेस है, उसको टाइप सर्टिफिकेशन मिला है। अब ये टाइप सर्टिफिकेशन क्या ये समझना जरूरी है। दूसरा, इसको रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन की अप्रूवल मिल गई है। एक सेंटर बनाया जाएगा रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन, किस चीज के लिए? लोगों को ट्रेन करने के लिए। तो गरुड़ एरोस्पेस को दो चीजों की अप्रूवल मिली, एक तो टाइप सर्टिफिकेशन की और एक आरपीटीओ की। ये किससे मिली है? Director general of civil aviation के द्वारा ये दी गई है। किसान ड्रोन के लिए, तो किसान ड्रोन के लिए कहानी यहां से शुरू होती है कि जो ये किसान ड्रोन है जो कि स्वदेशी तौर पर डिजाइन किए गए, इनके लिए डीजीसीए से रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन और टाइप सर्टिफिकेशन की अप्रूवल मिली है। टाइप सर्टिफिकेशन, जैसे बेटा आप लोगों को भी मोहर लगाई जाती है ना, ये बेटा जो बच्चा है हमारा पढ़ा लिखा है, बढ़िया है, समझदार है, अच्छा है, ठीक है, उसी तरीके से आपको सर्टिफिकेशन दिया जाता है ना। ऐसी टाइप सर्टिफिकेशन होता है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है कि जो भी संस्था, जो भी संस्था बेहतर काम कर रही होगी उसको कि हाँ यार देखो इसको टाइप सर्टिफिकेशन दे दिया, इसका मतलब यह है कि हाँ इसने जितने भी स्टैंडर्ड है उन सभी मानकों का पालन किया है, ये सारे मानक के लिए खरे उतर रहे हैं, इसलिए इनको टाइप सर्टिफिकेशन दिया गया है। तो असल में अभी जो ड्रोन रूल आए थे उस ड्रोन रूल में टाइप सर्टिफिकेशन इंट्रोड्यूस किया गया था इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, और Garud aerospace first drone startup है जिसको कि इस तरीके की अप्रूवल मिली है। ठीक है, क्लियर है। अब इसमें दस लाख रुपए तक का अनसिक्योर्ड लोन भी है, ये पढ़ सकते हैं।
ये ओवरऑल सेशन। आज का सेशन है थोड़ा ज्यादा लोडेड रहा है, बट यार दोस्त क्या करूं, न्यूज इतनी इंपॉर्टेंट थी, स्किप नहीं कर सकता था। ओके, 14 MCQ भी अपने लिए इंपॉर्टेंट थे। तो बाकी इतना कहूंगा कि डबल वैलिडिटी कभी भी खत्म हो सकती है। आपके भाई ने तो मेहनत कर दी आपके लिए आज, बस आप थोड़ी मेहनत कर दो। यूज कोड Y168। अगर bank महापैक, महापैक प्लस अड्डा का महापैक लेना है तो बेटा कोड Y168 लगाइएगा। ओके, 78% डिस्काउंट मिलेगा। सिक्स प्लस सिक्स मंथ वाला चौंतीस सौ दस रुपए का। Bank महापैक प्लस होता है bank इंश्योरेंस के साथ साथ रेगुलेटरी बॉडी एग्जाम कवर होते हैं, NABARD, SEBI, SIDBI, RBI grade B, SO exam. Bank Mahapack with book kit का मतलब होता है इसमें आपको bank महापैक वालों को 5 बुक और मिल जाएंगी printed, okay, with book kit. और bank Mahapack plus with book kit लोगे तो यहाँ 8 बुक का सेट मिलता है, प्रिंटेड बुक का सेट मिलता है। ये सब बैचेस जितने भी हैं ये bank महापैक का पार्ट है। ये मेरे वॉरियर प्रो एंड ऑल सारी चीजें किसी में भी इनरोल कराना, use code Y168। Okay, bye bye, take care, Radhe Radhe दोस्तों।